हे गाइस, कैसे हो सारे? यकीन करता हूँ कि अच्छे होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको KGF Chapter 2 का कुछ इस टाइप के पोस्टर एडिटिंग सिखाऊंगा, बिल्कुल इजी स्टेप्स में। एंड गाइस, उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके एंड बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिएगा। सो आपको कुछ इस टाइप का पोस्टर एडिटिंग करने के लिए गाइज आपको कुछ इस टाइप की बैकग्राउंड की ज़रूरत पड़ेगी, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से ये वाले बैकग्राउंड को जस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। एंड गाइज डाउनलोड करने के बाद जस्ट इसे आपको पिक्सार्ट में ओपन करनी है। एंड ओपन करने के बाद गाइज सबसे पहले आपको यहाँ से टूल वाले बटन पे आपको क्लिक करके एंड जस्ट आपको यहाँ से क्रॉप वाले बटन पे आपको क्लिक करनी है। एंड जिस भी साइज़ में आपको यहाँ से पिक्चर को क्रॉप करनी है आप सब कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसे पोर्ट्रेट साइज में जो है यहाँ से क्रॉप कर लेता हूँ। एंड क्रॉप करने के बाद गाइज जस्ट आपको ऊपर से डन करनी है। एंड डन करने के बाद गाइज इस पिक्चर को आपको सबसे पहले रिसाइज़ कर लेनी है। सो जस्ट आपको रिसाइज़ करने के लिए आपको टूल पे क्लिक करना है। एंड जस्ट रिसाइज़ पे आने के बाद इसका जो है यहाँ से इसको 3000 के आसपास रख लेनी है। सो मैं यहाँ से जस्ट 3000 करके एंड रिसाइज़ कर लेता हूँ। एंड कुछ इतना करने के बाद गाइज जिस भी फ़ोटो को आपको एडिट करनी है जस्ट उसे आपको ऐड फ़ोटो से ऐड करनी होगी। सो जस्ट मैं यहाँ से ऐड फ़ोटोज़ में आ जाऊँगा एंड जिस भी पिक्चर को आपको एडिट करनी है जस्ट उसे आपको यहाँ से ऐड कर लेनी है। सो जस्ट मैं यहाँ से अपने पिक्चर को यहाँ से ऐड कर लेता हूँ। एंड गाइज अभी देख सकते हैं मैंने इसका ऑलरेडी यहाँ से बैकग्राउंड रिमूव करके रखा है। सो अगर आपको बैकग्राउंड रिमूव करने नहीं आता तो मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है, आप वहाँ से वो वाले वीडियो देख के बैकग्राउंड इरेज करना सीख सकते हैं। एंड जस्ट गाइज आपको यहाँ से अपने मॉडल को कुछ इस टाइप से आपको बीच में एडजस्ट कर लेनी है, जैसे कि मैं यहाँ से कर रहा हूँ। एंड कुछ इतना कर लेने के बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से एडजस्ट करने के बाद ऊपर से आपको डन करनी है। एंड डन करने के बाद गाइज आपको जो है कुछ पीएनजी की ज़रूरत पड़ेगी। सभी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से सभी पीएनजी को डाउनलोड कर सकते हैं। सो जस्ट गाइज मैं यहाँ से अपने पीएनजी को ऐड कर लेता हूँ। एंड गाइज जस्ट मैं यहाँ से अपने पीएनजी को ऐड कर दिया हूँ। सो गाइज सबसे पहले आपको यहाँ से एक शैडो पीएनजी मिलेगा, जस्ट इसे आपको जूम करके एंड गाइज नीचे के साइड में आपको कुछ स्टेप से आपको फिट कर लेनी है। सो गाइज मैं यहाँ से कुछ स्टेप से फिट कर लेता हूँ। एंड उसके बाद गाइज आपको यहाँ से एक फ्लेयर पीएनजी आपको मिलेगा, इसे भी गाइज आपको जूम करके आपको पिक्चर में कुछ स्टेप से सेट कर लेनी है, जैसे मैं यहाँ से कर रहा हूँ। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से साइड में इरेजर का आपको बटन दिखेगा, जस्ट आपको इरेजर वाले बटन पे क्लिक करके एंड गाइज इरेजर पे आने के बाद इसका साइज़ अपने हिसाब से एडजस्ट करके एंड जस्ट आपको फेस पे कुछ इस टाइप से अप्लाई कर लेनी है, ताकि गाइज जो भी आप फ्लेयर का जो है पीएनजी ऐड किए थे उसमें थोड़ा बहुत रेड इफेक्ट जो स्किन पे आ गया होगा वो यहाँ से सभी से रिमूव हो जाएगा। एंड कुछ इतना करने के बाद गाइज जस्ट आपको ऊपर से डन करनी है। एंड डन करने के बाद गाइज एक, एक बार और आपको ऊपर से डन कर लेनी है।
एंड डन करने के बाद गाइज और भी पीएनजी है जस्ट उसे भी मैं यहाँ से ऐड कर लेता हूँ। सो यहाँ से KGF का जो है यहाँ से हमारा लोगो है उसे भी ऐड कर लेता हूँ। एंड जस्ट गाइज जो यहाँ से KGF का जो लोगो है जस्ट मैं इसे ऊपर के साइड में रखूँगा एंड कुछ इतना मैं अपने हिसाब से फिट कर लेता हूँ। आपको भी कुछ इस टाइप से फिट कर लेनी है। एंड गाइज जो यहाँ से टेक्स्ट पीएनजी है इसे भी मैं जस्ट नीचे के साइड में एडजस्ट कर लेता हूँ। एंड फिलहाल गाइज इसे मैं थोड़ा ऊपर से क्रॉप कर लूँगा। एंड इतना करने के बाद जस्ट ऊपर से डन करके एंड मैं इसे नीचे के साइड में जो है एडजस्ट कर लेता हूँ। आप सब जो है इसे अच्छे से जो है क्रॉप कर लीजिएगा। फ़िलहाल थोड़ा मेरा इधर उधर हो गया है, मैं यहाँ से फिर से जो है क्रॉप कर लेता हूँ। एंड जस्ट आपको इसे नीचे के साइड में एडजस्ट करनी है। एंड एडजस्ट करने के बाद गाइज इसका ऑपसिटी हल्का सा आपको डाउन करनी है, लगभग आपको सत्तर परसेंट रखनी है। एंड जस्ट ऊपर से आपको डन कर लेनी है। एंड डन करने के बाद गाइज जो भी हमारा यहाँ से पिक्सार्ट में एडिटिंग था वो यहाँ से पूरा कंप्लीट हो चुका है। सो जस्ट मैं यहाँ से ड्रॉ टूल में आके एंड अपने पिक्चर को जो है गैलरी में सेव कर लेता हूँ। सो जस्ट मैं यहाँ से अपने पिक्चर को गैलरी में सेव कर लेता हूँ। एंड गाइज इसका कलर एडजस्टमेंट करने के लिए आपको लाइटरूम में सेंड करना होगा। सो चलिए मैं अपने पिक्चर को लाइटरूम में ओपन कर लेता हूँ। एंड गाइज अभी देख सकते हैं मैंने यहाँ से अपने पिक्चर को लाइटरूम में ओपन कर लिया है। सो गाइज सबसे पहले आपको इसका लाइट एडजस्टमेंट करनी होगी। सो जस्ट आपको यहाँ से लाइट वाले आपको बटन पे क्लिक करनी है। एंड लाइट वाले बटन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से कॉन्ट्रास्ट को आपको टेन परसेंट ऐड करनी है। एंड जो हाईलाइट है इसे भी आपको लगभग तीस परसेंट कम कर लेनी है। आप सब अपने पिक्चर के हिसाब से हाईलाइट इंक्रीज या डिक्रीज कीजिएगा। एंड जो शैडो को भी मैं लगभग चालीस परसेंट इंक्रीज़ कर लेता हूँ। एंड जो ब्लैक है इसे भी मैं टेन परसेंट डाउन करूँगा। एंड उसके बाद गाइस जस्ट मैं यहाँ से मिक्स टूल में आ जाता हूँ। एंड मिक्स टूल में जाने के बाद गाइस सबसे पहले फेस पे थोड़ा सा मैं कलर डालूंगा। सो जस्ट मैं ऑरेंज कलर का जो है यहाँ से सैचुरेशन टेन परसेंट डाउन कर लेता हूँ, जो फेस का कलर होता है। एंड मैं इसको जो है लगभग पंद्रह परसेंट जो है लुमिनेंस को इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड कुछ इतना करने के बाद गाइस जस्ट आपको ग्रीन वगैरह कलर वगैरह को आपको सैचुरेशन डाउन कर लेनी है, ताकि जिस टाइम आप बैकग्राउंड इरेज किए होंगे उसमें थोड़ा बहुत ग्रीन रह गया होगा, सो उसका कलर जो है डाउन हो जाएगा। एंड उसके बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से ब्लू कलर को सेलेक्ट करके एंड इसका सैचुरेशन आपको फिफ्टी परसेंट डाउन कर लेनी है। एंड जस्ट आपको ऊपर से डन करनी है। एंड इफेक्ट वाले टूल में जाने के बाद गाइज आपको यहाँ से टेक्सचर को टेन परसेंट एंड क्लैरिटी को भी आपको टेन परसेंट ऐड करनी है। एंड जो यहाँ से विग्नेट है इसे भी आपको तीस परसेंट डाउन रखनी है।
एंड इतना करने के बाद आपको डिटेल्स वाले बटन पे आने के बाद शार्पिंग को आपको यहाँ से लगभग 40% एंड डिटेल्स को पूरा एंड नॉइज डिटेक्शन को 20% एंड डिटेल्स को पूरा एंड कलर नॉइज डिटेक्शन को 40% एंड डिटेल्स एंड स्मूथनेस को पूरा इंक्रीज कर लेनी है। एंड गाइज अभी देख सकते हैं हमारा पिक्चर यहाँ से पूरी तरीके से एडिट हो चुका है। सो जस्ट मैं यहाँ से अपने पिक्चर को गैलरी में सेव कर लेता हूँ। सो गाइज कुछ इस टाइप से करके आप सब KGF Chapter 2 का कुछ इस टाइप से पोस्टर एडिटिंग कर सकते हैं। सो आपको अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।